हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज है 16 जून और हम डिस्कस करेंगे आज के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि Current Affairs हमारे सभी एग्जाम्स में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे एक बात बतानी थी कि जब BSSC CGL 2 या 1 का एग्ज़ाम हुआ था ना, तो उसमें Current Affairs बहुत ही कम पूछा गया था। लेकिन अगर आप लोग अभी के ट्रेंड से चले तो मेरे अकॉर्डिंग Current Affairs में अभी फोकस करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि इकोनॉमिक, पॉलिटी, ज्योग्राफी इन सभी सब्जेक्ट से क्वेश्चन करंट से को रिलेट करके पूछ दिए जा रहे हैं। तो इसलिए हम लोग करंट को डीपली एनालिसिस करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले जैसा कि आप सभी को पता है कि हम कुछ प्रीवियस क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं यहाँ पे, ताकि आप लोगों को आसानी से सारी चीज़ें याद रहें। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इसका आंसर आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। आप हमको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए, और साथ ही अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से इसे डाउनलोड कर लेंगे, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्न में से किस मंत्रालय ने जानवरों के लिए भारत की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एनोवैक्स का अनावरण किया है? अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत का भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु कौन से स्थान पे है? अगला प्रश्न है, मई 2022 में कौन सा देश इराक के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है? और चौथा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? दोस्तों, कल हमने इसके बारे में बहुत ज़्यादा एनालिसिस नहीं किया था, तो इसको हम लोग आज थोड़ा डीपली एनालाइज करेंगे। और साथ ही पांचवा क्वेश्चन है, 15 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? दोस्तों, ये दोनों टॉपिक को अभी हम लोग वीडियो के एंड में थोड़ा सा और देखेंगे इसके बारे में, क्योंकि कल ज़्यादा इसके बारे में नहीं बताया था मैंने। चलिए देखते हैं अब आज के Current Affairs को। दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, फिनलैंड में पावो नुर्मी खेलों में 89.30 मीटर का नया भाला राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? ऑप्शन है सुमित अंतिल, जगदीश बिश्नोई, राजेश बिंद, नीरज चोपड़ा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि गोल्डमैन नीरज चोपड़ा ने फिर से पावो नुर्मी खेलों में 89.30 मीटर के साथ एक नया भाला रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों, यह राष्ट्रीय रिकॉर्ड 88.07 मीटर था। उन्होंने मार्च 2021 में पटियाला में बनाया था दोस्तों। लेकिन फिर अगस्त 2021 में उन्होंने ओलंपिक गेम्स में 87.58 मीटर के थ्रो के साथ उन्होंने स्वर्ण पदक को जीता था। और अभी देखा जाए तो फिनलैंड के ओलिवर हेलेनलैंडर ने 89.83 मीटर के थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों। आइए हम देखते हैं नीरज चोपड़ा के बारे में कुछ। नीरज चोपड़ा सूबेदार हैं दोस्तों। वह एक भारतीय ट्रैक और फील्ड एथलीट है जो कि भाला फेंक में ओलंपिक के चैंपियन रहे हैं और इन्होंने लास्ट टाइम गोल्ड मेडल जीता था, हम सभी को पता है। और इसके साथ ही देखेंगे कि भारतीय सेना में एक जूनियर कमीशन अधिकारी हैं ये और चोपड़ा ओलंपिक में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले ट्रैक और फील्ड एथलीट भी हैं। आइए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, औषधीय उपयोग के लिए भांग को वैध बनाने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बन गया है? ऑप्शन है चाइना, थाईलैंड, फिलीपींस, मलेशिया। तो दोस्तों जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एज अ मेडिसिन के लिए थाईलैंड ने भांग को वैध बना दिया है दोस्तों, और ऐसा करने वाला यह पहला एशियाई देश बन गया है। अब थाईलैंड में मारिजुआना और भांग उत्पादों को उगाना और व्यापार करना या किसी बीमारी के इलाज के रूप में इसका यूज़ करना अवैध नहीं होगा दोस्तों। अब यह पूरी तरह से वैध कर दिया गया है। थाईलैंड के ऐतिहासिक 2018 औषधीय भांग के वैधीकरण के बाद यह बदलाव आया है, यानी 2018 में जो रूल बनाया गया था उसके अकॉर्डिंग इसको फॉलो किया जा रहा है। चलिए थाईलैंड के बारे में कुछ देखते हैं। थाईलैंड एक दक्षिण पूर्वी एशियाई देश है। इसकी राजधानी बैंकॉक है। प्रधानमंत्री प्रयुत चन ओचा है और मुद्रा थाई बात है और यहाँ के राजा महावजीरालोंगकर्ण है। यहाँ हम लोग थाईलैंड के मैप को देख सकते हैं दोस्तों। इसमें कौन-कौन से बॉर्डर्स टच करते हैं, तो यहाँ म्यांमार है, लाओस है, कोलंबिया है दोस्तों। चलिए यहाँ बैंकॉक इसकी राजधानी स्थित है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मोदी 16 और 17 जून 2022 को किस शहर में मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करने जा रहे हैं? ऑप्शन है देहरादून, धर्मशाला, श्रीनगर या चंडीगढ़। तो जो, जो यहाँ राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रधानमंत्री मोदी 16 और 17 जून 2022 को मुख्य सचिवों के पहले राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता कहाँ करेंगे? तो धर्मशाला में करेंगे। यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है दोस्तों। इसके साथ ही हम देखेंगे कि इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य केंद्र और राज्य सरकार के बीच में साझेदारी को स्ट्रांग करना है। और साथ ही इस चर्चा जब ये सम्मेलन किया जाएगा तो इसमें तीन विषयों पर पूर्ण रूप से चर्चा की जाएगी दोस्तों। वो विषय कौन-कौन से हैं? तो नेप यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, शहरी शासन और साथ ही फसल विविधीकरण पे यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा दोस्तों। यहाँ हम देख सकते हैं पीआईबी के पेज को मैंने लगाया आप लोगों के लिए। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग।
दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, 14 जून 2022 को भारतीय railway की भारत गौरव योजना के तहत पहली ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है? ऑप्शन है गोरखपुर, अयोध्या, भोपाल, कोयम्बटूर। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कोयम्बटूर से भारत गौरव योजना के तहत पहली ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई है दोस्तों। और यह कब की गई? तो 14 जून 2022 को। कोयम्बटूर कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है दोस्तों। और यह कहाँ से कहाँ तक जाएगी? तो ये कोयम्बटूर उत्तर रेलवे स्टेशन से महाराष्ट्र के साईनगर शिरडी तक ये जाएगी। और इसके अलावा देखेंगे कि इसका संचालन एक निजी ऑपरेटर साउथ स्टार railway के द्वारा किया जाएगा। दोस्तों, इस योजना को स्टार्ट करने का मोटो क्या है? तो हम देखेंगे कि भारत की समृद्ध संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करना है। और इसका थीम नवंबर 2021 में रखा गया था। तो क्या रखा गया था? भारत गौरव। चलिए अब देखते हैं भारत गौरव योजना के बारे में कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स। दोस्तों, भारत गौरव योजना को नवंबर 2021 में स्टार्ट किया गया था और यह ट्रेनें निजी कंपनियों के द्वारा चलाई जाएंगी। और इसमें हम देखेंगे कि इस जो ये कार्यक्रम है उसके तहत जो भी निजी कंपनियां हैं या फिर टूर ऑपरेटर हैं वे railway को लीज पर खरीद सकते हैं और फिर अपने अकॉर्डिंग उसको किराया, मार्ग और सेवा गुणवत्ता को तय करेंगे। भारत गौरव ट्रेन विदेश में और इंडिया में भी भारत के समृद्ध संस्कृति, विरासत और ऐतिहासिक स्थलों का प्रदर्शन करेगी। चलिए अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं हम लोग। दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, जून 2022 में चेन्नई में चल रहे राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक्स मीट में पुरुषों की ट्रिपल जंप में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? ऑप्शन है अरपिंदर सिंह, रवि देसवाल, सतीश चंद्र या प्रवीण चित्रवेल। तो दोस्तों, यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि प्रवीण चित्रवेल ने राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक्स मीट में पुरुषों की ट्रिपल जंप में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों। और दोस्तों, यह कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये तमिलनाडु के रहने वाले हैं। इन्होंने चेन्नई में चल रहे अंतर्राज्यीय चैंपियनशिप में 17.18 मीटर का एक नया रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों। और पिछला अंतर्राज्यीय मीट रिकॉर्ड पंजाब के अरपिंदर सिंह ने बनाया था 2014 में, और यह गेम उस टाइम लखनऊ में हो रहा था। और यह कितने का था? तो 17.17 मीटर का था दोस्तों। अगला प्रश्न है, किसने 14 जून 2022 को क्रांति गाथा का उद्घाटन किया है? ऑप्शन है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी। तो दोस्तों, जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा क्रांति गाथा का उद्घाटन किया गया है। और यह कहाँ किया गया है दोस्तों? तो यह महाराष्ट्र में किया गया है।
14 जून 2022 को इसको किया गया। मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन क्यों किया गया? 2016 में ना जो राजभवन है उसके नीचे से ब्रिटिश युग का एक बंकर मिला था जो कि इंडियन क्रांतिकारियों का था, और इसलिए यहाँ पर एक गैलरी बना दिया गया है दोस्तों, और इसका उद्घाटन अभी मोदी जी के द्वारा किया गया है। इसके साथ ही उन्होंने राज्यपाल का एक नया आवास का भी उद्घाटन किया है जिसका नाम जलभूषण है, यानी कि महाराष्ट्र के राज्यपाल के लिए। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, 15 जून 2022 को किस देश ने युवा सांसदों के आठवें वैश्विक सम्मेलन की मेजबानी की है? दोस्तों ऑप्शन है सूडान, जॉर्डन, इजराइल या मिस्र। दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी मिस्र ने युवा सांसदों के वैश्विक सम्मेलन की मेजबानी की है। हम देखेंगे कि यह दो दिनों तक चला था और यह एक अंतर संसदीय संघ द्वारा आयोजित किया गया था और इसमें भारत की प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों यहाँ पर नागालैंड की पहली महिला सांसद के रूप में राज्यसभा चुनी गई हैं एस फांगोन कोन्याक, उन्होंने ही भारत का प्रतिनिधित्व किया है दोस्तों। दोस्तों हम यहाँ इजिप्ट के मैप को देखेंगे, कौन-कौन से देश इसके बॉर्डर से टच होते हैं दोस्तों। तो यहाँ लीबिया है, सूडान है, इसराइल के बॉर्डर भी टच होता है, जॉर्डन भी है दोस्तों। चलिए यहाँ रेड सी स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वे फाइंडिंग ऐप के लिए किस संगठन के साथ समझौते को मंजूरी दी है? ऑप्शन है यूएन, वर्ल्ड bank, यूएनईपी या आईएमएफ। तो दोस्तों जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वे फाइंडिंग ऐप के लिए यूएन के साथ समझौता किया है दोस्तों। यह ऐप एक जीपीएस आधारित ऐप है और इसका यूज कहाँ किया जाएगा? तो जेनवा में पॉलिश डेस्टिनेशन यूएस ऑफिस में नेविगेशन के लिए किया जाएगा दोस्तों इसका उपयोग। और इस ऐप को किसने बनाया है? तो इसको सी डॉट के द्वारा बनाया गया है, यानी centre for development of telematics के द्वारा इसको बनाया गया है। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? 1945 में। दोस्तों चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किसे आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के गैर आधिकारिक निदेशकों के रूप में नहीं नामित किया गया है? यहाँ ऑप्शन है आनंद महिंद्रा, रविंद्र ढोलकिया, वेणु निवासन या विशाखा मूल। तो दोस्तों जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आनंद महिंद्रा, रविंद्र ढोलकिया और वेणु निवासन को चूज़ किया गया है, लेकिन विशाखा मूल को नहीं। इनके जगह पर किसे चूज़ किया गया है? तो पंकज पटेल को चूज़ किया गया है दोस्तों यहाँ पे आरबीआई के द्वारा। और ये जो भी नियुक्ति हुई है ना वो चार साल की होगी दोस्तों।
चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, स्टार्टअप्स को समर्थन देने के लिए किस bank ने hundred x dot V C के साथ समझौता किया है? ऑप्शन है I C I C I, S B I, H D F C, P N B. तो जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी एच डी एफ सी ने ten x dot V C के साथ समझौता किया है स्टार्टअप्स के लिए। H D F C bank अपनी सभी जितने भी इम्पोर्टेंट सेवाएं होती हैं वो ten x dot V C को देगा ताकि वो स्टार्टअप को आगे बढ़ाएं। दोस्तों इसके अलावा देखेंगे H D F C bank और टेन एक्स डॉट वी सी दोनों मिलकर स्टार्टअप को आगे बढ़ाने के लिए मास्टर क्लासेस जैसे पहलों पर भी एक दूसरे का सहयोग करेंगे। चलिए अगले प्रश्न को डिस्कस करते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आसियान के विदेश मंत्रियों की बैठक 16 जून को नई दिल्ली में होगी। दिल्ली डायलॉग का यह कौन सा संस्करण होगा? दोस्तों ऑप्शन है इलेवन, ट्वेल्थ, फिफ्टींथ या टेंथ। तो राइट आंसर है ये ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक हो, जो हो रही है वो न्यू दिल्ली में आयोजित की गई है और यह उसका बारहवां संस्करण है। दोस्तों यह पहली बार भारत के द्वारा आयोजित किया जा रहा है दोस्तों, यानी दिल्ली में आयोजित किया गया है और यह बारहवां संस्करण होगा। साथ ही इसका थीम देखेंगे हम लोग, इंडो पैसिफिक में ब्रिज बिल्डिंग, यानी इंडो पैसिफिक में ब्रिज बिल्डिंग इसका डायलॉग है। साथ ही इसमें मंत्री स्तरीय सत्र में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर के द्वारा भाग लिया जाएगा। आगे देखते हैं अगले प्रश्न को। भारत यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श पहली बार कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शन है Brussels Belgium, Jakarta Indonesia, Bharat Delhi या हांगकांग चाइना। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी ब्रुसेल्स बेल्जियम में भारत यूरोपीय संघ सुरक्षा का रक्षा परामर्श की बैठक आयोजित की जाएगी फर्स्ट टाइम दोस्तों। दोस्तों इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? तो रक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव सोमनाथ घोष और भारत के विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संदीप चक्रवर्ती और साथ ही यूरोपीय संघ के निदेशक सुरक्षा और रक्षा निधि के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाएगी। आज का अगला प्रश्न है, किस देश की सावा झील संकट के कारण सूख गई है? ऑप्शन है इराक, ईरान, मिस्र या ओमान। दोस्तों जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। यह झील कहाँ स्थित है? तो इराक में स्थित है दोस्तों, और यह जलवायु परिवर्तन और सरकार का कुप्रबंधन या फिर लापरवाही की वजह से यह झील सूख गई है। सावा झील को दक्षिण का मोती भी कहा जाता है और यह झील चूना पत्थर के चट्टान पर बना हुआ था, साथ ही जिप्सम के के द्वारा इसको जोड़ा गया था और इसमें कोई भी इनलेट और आउटलेट नहीं है। हम देखते हैं यहाँ पे कि कुछ पुराने इस्लामी ग्रंथों में सावा झील का उल्लेख यह है कि यह 570 ईस्वी में पैगंबर मुहम्मद के जन्म के दिन चमत्कारी रूप से बनाई गई थी।
इराक के बारे में कुछ देखते हैं। यह एक पश्चिम एशियाई देश है। इसकी सीमा कौन कौन से देशों से टच होती है दोस्तों? तो Turkey, Iran, Kuwait, Saudi Arabia, Jordan, Syria और फारस के खाड़ी से टच करती है। इसकी राजधानी बगदाद है। यहाँ के राष्ट्रपति बरहम सली हैं और यहाँ के प्रधानमंत्री मुस्तफ़ा अल कदीमी हैं। इराक के सरकार संघीय संसदीय गणतंत्र है। इसके साथ ही यहाँ की मुद्रा इराकी दिनारी है। चलिए अब अगले प्रश्न को देखेंगे। उससे पहले हम देखते हैं यहाँ पे इराक के मैप को। यहाँ पर बगदाद स्थित है, इसकी राजधानी। सीरिया, टर्की, साथ ही सऊदी अरेबिया, कुवैत वगैरह से इसके बॉर्डर्स टच होते हैं दोस्तों। दोस्तों हमने जो प्रीवियस कुछ क्वेश्चंस दिए थे उसको देख लेंगे हम लोग। पहला क्वेश्चन था, निम्न में से किस मंत्रालय ने जानवरों के लिए भारत की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन एनोवैक्स का अनावरण किया है? ऑप्शन है शिक्षा मंत्रालय, बाल विकास मंत्रालय, जनजातीय मंत्रालय, कृषि मंत्रालय। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कृषि मंत्रालय के द्वारा भारत की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जानवरों के लिए एनोवैक्स का अनावरण किया गया है। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत का भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु कौन से स्थान पर रहा है? ऑप्शन है पच्चीसवां, पचहत्तरवां, एक सौ पचपनवां या एक सौ पचहत्तरवां। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारतीय विज्ञान संस्थान क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में एक सौ पचपनवें स्थान पे है। अगला प्रश्न है, मई 2022 में कौन सा देश इराक के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है? तो दोस्तों वो रसिया है। हमारा अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? यहाँ ऑप्शन है समय, योद्धा, अग्निपथ, अजय युवा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी अग्निपथ योजना को यहाँ मंजूरी मिली है दोस्तों। आइए इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स को देखते हैं, क्योंकि हमने कल कुछ ज़्यादा इसके बारे में डिस्कस नहीं किया था। यहाँ पे एज लगभग 18 साल से 21 साल होगा और यह टोटल चार वर्षों के लिए होगा दोस्तों। प्रथम वर्ष में वेतन का पैकेज जो होगा ना, वह होगा 4.7 लाख और साथ ही यह चार वर्षों तक जाते जाते 6.92 लाख तक हो जाएगा। और इसके साथ ही यह जब कोई सेवा से मुक्त होगा तो ब्याज सहित 11.71 लाख का सेवानिधि पैकेज यहाँ पे दिया जाएगा। उसके साथ ही गैर अंशदायी 48 लाख रुपए का बीमा भी प्रदान किया जाएगा।
और हम देखेंगे कि अग्निवीर कौशल प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा जो चार साल तक यहाँ वर्क करेंगे दोस्तों। चलिए, जो कि इन्हें कोई भी जॉब देने में बहुत ही हेल्प करेगा। यहाँ पे दोस्तों इसका ड्रॉबैक यह है कि यहाँ पे सिर्फ 25% जो भी युवा जाएंगे इसमें उन्हें चूज़ किया जाएगा। और साथ ही गवर्नमेंट ने अभी तक ये नहीं बताया है कि जो पहले भर्तियाँ होती थी वो इसी तरह कंटिन्यू रहेंगी कि नहीं। इस वजह से जो भी हमारे युवा हैं उनके द्वारा इस पे विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। और एक तरह से देखा जाए तो बहुत सारा इसका लाभ भी है और हानि भी है। देखिए आने वाले समय में क्या होता है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न था, 15 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन है वैश्विक पवन दिवस, वैश्विक विज्ञान दिवस, शिक्षा दिवस, महिला दिवस। दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी वैश्विक पवन दिवस को प्रतिवर्ष 15 जून को मनाया जाता है। दोस्तों यहाँ पे हम विंड एनर्जी डे के बारे में कुछ देखते हैं। तो अभी जो टाइम है वो जीवाश्म ईंधन को पूरी तरह से अवॉइड करना है। पूरी दुनिया अक्षय ऊर्जा की तरफ बढ़ रही है। साथ ही देखते हैं कि पवन ऊर्जा जिसमें कि सबसे रिलायबल और टिकाऊ ऊर्जा में से एक है दोस्तों। सबसे पहली बार ग्लोबल विंड डे या World Wind Day 2007 में मनाया गया था और यह किसके द्वारा मनाया गया था? द यूरोपीय विंड एनर्जी एसोसिएशन के द्वारा मनाया गया था। दोस्तों इस वर्ष की थीम क्या है? पवन ऊर्जा की शक्ति और संभावनाओं के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाना है। दोस्तों एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, यानी ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2021 में 93.6 गीगावाट जो पवन ऊर्जा की क्षमता है उसको स्थापित किया गया था। लेकिन हमारा यहाँ लक्ष्य है कि 2050 तक हम लोग कार्बन नेट जीरो का लक्ष्य हासिल कर लेंगे। पर यहाँ पर जो पवन ऊर्जा को प्रोड्यूस किया गया है वह काफ़ी नहीं है दोस्तों। लगभग इससे चार गुना अगर ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे हम लोग तब जाकर नेट जीरो का लक्ष्य 2050 तक हासिल हो पाएगा। इसके साथ ही देखते हैं कि एक तरफ जहां पवन ऊर्जा पर निर्भरता बढ़ती जा रही है और उसकी काफ़ी तारीफ़ें की जाती हैं, लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो इसका बहुत सारा ड्रॉबैक्स भी बताया गया है, जिसमें कि यह बताया गया है कि जो जब पवन ऊर्जा प्रोड्यूस होता है तो एक साउंड क्रिएट होता है और इन यह इंसानों के हेल्थ पे बहुत ही बुरा असर डालता है दोस्तों। दूसरा ड्रॉबैक है ना, वो है कि जो बहुत ही ऊंचाई पर चिड़िया या फिर कोई पक्षी उड़ रहा होता है उसकी जान चली जाती है इसके वजह से। लेकिन अभी जो हाल ही में इन्वेंशन हुआ है उसमें यह बताया गया है कि जो भी विंड मिल का ब्लेड बन रहा है वो अब बहुत ही बेहतर तरीके से डिज़ाइन किया जा रहा है, जिसके कारण जब चमगादड़ या कोई भी पक्षी उसके पास से गुजरेगा तो यहाँ पर एक सेंसर लगा दिया गया है, जिससे कि जब वो नज़दीक आएंगे तो ब्लेड घूमना बंद हो जाएगा या फिर धीमा हो जाएगा, जिससे कि उनकी जानें नहीं जाएंगी। तो दोस्तों इस तरह से हम देख सकते हैं कि अभी हमारे लिए जीवाश्म ईंधन के तरफ से अक्षय ऊर्जा की तरफ बढ़ना कितना है ज़रूरी हो गया है। ग्लोबल वार्मिंग और जो भी हमारा क्लाइमेट चेंज है उसके अकॉर्डिंग तो बहुत ही ज़्यादा। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि अगर हम कोई दूसरा वीडियो बनाते तो वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे और भी BSSC CGL3 के लिए क्वेश्चन बैंक्स या रीजनिंग और फिजिक्स बायोलॉजी की क्लासेस दी गई हैं, तो आप लोग उसको एक बारी चेक कर लीजिएगा। आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।